नमस्कार मैं हूं साक्षी ममगाई सीधा रुख कर रहे हैं आज के सबसे बड़े मुद्दे पर बिहार, राजस्थान, उत्राखन, डगनीपत योचना की लपते समय देश के हर कोने में धदक रही है धीरे धीरे विरोध की तस्वीरे व्यापक होती जा रही है केंज सरकार ने रक्षा भरती प्रक्रिया में लाई जिस बदलाव को जिस फैसले को इतिहासी करार दिया है उसे युवा छलावा, विवक्ष पर योग शाला और भूत पूरु से निक में राशा बता रहे हैं बीदे मंगलवार को रक्षा मंतरी राजना सिंग ने अगनी पर भरती योजना का ऐलान किया भरती प्रक्रिया के लिए नियमों के नए मनसूबे पर बात करते हुए रक्षा मंतरी ने फैसलों के सैंक्रोफाई दे गिनवा दिये इसमें युवाओ को शौर्ट टम के लिए सेना में जाने का मौका देना, रक्षा व्यवस्ता को मजबूती देने की बात कहना, नौकरी के अफसर बढ़ने पर जोर देना इसके लावा देश को स्किल वाले लोग देने जैसे तमाम तरक रक्षा मंतरी देते नजर आए हाला की कोई दलील योजना की वकील नहीं बन पाई, नौजवानों का गुस्ता खूट पड़ा है, सरकार पर क्यूं? इसके लिए योजना के हैं पहांच बिंदू देखेंगे और समझेंगे पहला मैरिट और मेडिकल टेस्ट के आधार पर होने वाली ये भरतिया के एवल चार साल के लिए की जाएंगे, युवाओ का सवाल है, चार साल पाथ हम करेंगे क्या? दूस्रा, सेवा समापत होने पर सिर्फ 25 पीसदी अगनी वीरों दे कि अगनी वीर उन जवाणों को कहा जाएगा जो अगनी पतभरती हूजना से सेना में आये हैं सफ 25 फीसदी ही अगनी वीरों को स्थाई काडर में भरती किया जाएगा नौजवान पूछते हैं कि बचे 75% को बेरोजकारी की जद में आने से कौन बचाएगा तीसरा स्कीम के अनुसार से नमे प्रक्रिया के तहत भरती होने वाले अगनिवीर के पहले साल का मासिक वेतन तीस हजार दूफे साल देतीस हजार तीसरे साल 36,500 और चौसे साल 40,000 रुपे होगा लेकिन सेवा समापने के बाद 11.7 लाख रुपे की सेवा निदी के अलावा किसी तरह की पेंशन का प्रावधान नहीं है अचानक बेघर युवा जाएंगे किधर चौथा सेलेक्शन के लिए सेनिकों की उम्र की सीमा 17 साल से 20 साल के बीच रखी गई है नौजवान जानना चाहते हैं कि 3 साल बाद भरती निकली है वो भी सिर्फ 4 साल के लिए और इसी बीच जिनकी उम्र चली गई उनका क्या पांच वार आखरी 6 महीने की बेसिक मिलिटरी ट्रेनिंग के बाद 45,000 युवाओं को सेना में शामिल किया जाएगा इसमें बार भी पास उम्मीदवार भरती के लिए पात रहो अगर सेवा के दोरान शहीद या दिव्यांग हो गए तो 44,000,000 रुपे तक का मुआवजा दिया जाएगा अगर शहीद होई तो परिजनों को सेवा निधी समेट 1,000,000 रुपे से जादा की राशी बया समेट मिलेगी चलिए ठीक है पर ना सर्फ इचुक क्यों हुआ बलकि खुझ सेरा से जुड़े लोगों का सवाल है कि 4 साल में कौन सी जनकी बात केंदर कर रही है और 4 साल के लिए जवान भरती होंगे क्यों इनी अंसुल जे प्रश्णों का नतीजा है कि समेटेश के कोने कोने में प्रगर्शन चल रहा है जिसने कहीं जगाओं उपर हिंसक रूप ले दिया है अब देखिए कि कहां पर क्या हालात है अगनिपद स्कीम को लेकर ब्रस्पतिवार को बड़ी तादाद में युवा सड़कों पर उतर गए कहीं पर बसे रोक दी गई, कहीं पर ट्रेनों पर पत्राओं किया गया है केंद्र सरकार की स्कीम का विरोध करते हुए साड़क और हाईवे दोनों जाम कर दिये गए बिहार की रास्पानी पटना सने कर बेगुसर आये, बक्तसर और मुझफवरपुर में तक विरोध प्रदेशन देखे गए हिंसक रोप ले चुके विरोध के दोरान बिहार के छपरा में तीन ट्रेनों को फूंक दिया गया खबर ये भी है कि नवादा जिले में वार्सली गच विधानसावा छेत्र के विधायक अरुणा देवी की गाड़ी पर भी यूवाओं ने हमला कर दिया उदर जहानाबाद में विरोध प्रदेशन इंसक भी होता दिख रहा है राजस्तान के जुन जुनु और जोदपुर में भी अगनिपत योशना के विरोध का आवाहन किया गया उतराखन में भी यही आलाद है चंपावत के खटीमा पिठोड़ागर टीरी समेच जिलों में यूवाओं ने विरोध दर्च किया है अच्पूरे प्रदेशन के बीच हमाचर प्रदेश के धर्मशाला में चुनाव अभियान के लिए जा रही मोडी की रैली में विरोध जताने जा रही यूवाओं को रोका गया यूपी में भी अभियान के खिलाफ नारेबाजी की गई देखिए विरोध क्योंकि व्यापक है तो योजना पर विचार पर भिन है और प्रतिकरिया भी विबिन है मोडी सरकार के सेना की भरती प्रकरिया में किये गई इस बड़े बदलाओं के बाद विबक्ष सेनियादिकारियों और भूतपूर सेनिकों से अलग-अलग जवाब मिले है कॉंग्रेस महासुची प्रियंका गांधी वाद्रा ने सरकार पर प्रहार किया और सवाल किया कि बीजेपी सरकार सेना भरती को अपनी परियोग शाला क्यों बना रही है रिटार लेटिनिंट जनरल विनोद भाटिया कहते हैं कि कोई प्रियायोग एक परियोचना नहीं सीधे कारिन्वेन किया जा रहा है अच्छा विचार नहीं इसके अलावा रक्षा विशिशग्यों का कहना है कि महमान सेनिकों के दम पर जंग नहीं जीती जाती इसके विप्रीक केंद्रे रक्षा राजे मंत्रे जेभट यूपी सीम योगी आदितना जैसे कई नेता इसे अवसर बता रहे है पर बड़े से बड़ा मंत्रे इस बात को नहीं न कार सकता कि जिस स्तर पर विरोध चल रहा है वो यदि समय पर रोका नहीं गया तो नतीजे गंभीर होंगी वो भी तब जब विरोध का चहरा खुद जनता है मोजी सरकार के लिए विरोधियों से निपटना पाए हाथ का खेल हो सकता है लेकिन जब भीड भड़क चाती है तो सरकार की भी गले गले आजाती है जो सभाविक है फ्रेदर्शन की फोशाक अगर जनता ने पहनी हो तो फिर इस तदी की गंभीरता आप समझ सकते है समझिए कि ये वो कुछ है जिसका नित्रित्व कोई राशनर्टिक पार्टी नहीं कर रही है अन्याय के विरुद उठी आवाज भी जनता है और वार भी जनता ऐसे में देखना होगा कि कैसे मोहौल को समेदन शीलता के उस तर पर जाने से सरकार रोपती है जहां युवाओं के पारे को ठंडा ना किया जा सके मामने में केंद्र कदम पीछे खीजेगी या वक्त रहते जनता सरकार के हातों रीजेगी जानने के लिए बस बने रहिएगा देभूमी इंसाइडर के साथ आज ही डाउनलोड करें देभूमी इंसाइडर एप